Fantastic Beasts की जब फर्स्ट मूवी आई थी तो मुझे वो कॉन्सेप्ट काफ़ी ज़्यादा पसंद आया था। ये जो जादू वाली दुनिया है इसको दूसरे तरीके से दिखाया गया था तो मुझे अच्छा लगा था। और जब इसकी सेकंड मूवी आती है, ऑब्वियसली जब फर्स्ट मूवी पसंद आई थी तो सेकंड मूवी देखने का तो बनता है ना। तो आज के इस वीडियो में चर्चा करने वाले Fantastic Beast Secret of the Dumbledore movie के बारे में। एक तो नाम ही काफी ज्यादा लंबा है। मूवी की जो लेंथ है वो तकरीबन ढाई घंटे के आसपास है। और अब इस मूवी की कहानी की चर्चा कर लेते हैं। देखो, अगर इसमें आप जादू वाला कॉन्सेप्ट साइड में हटा दो तो एक बिल्कुल सिंपल सी स्टोरी बन के आपके सामने आती है कि एक दोस्त बुरा है, एक दोस्त अच्छा है। अच्छा दोस्त बुरे दोस्त को रोकना चाहते हैं क्योंकि बुरा दोस्त इंसानों को, जो मंगलू है, क्योंकि इसमें जो जादू वाली दुनिया है उसमें इंसानों को मंगलू कहा गया है, तो ये मंगलुओं को खत्म करना चाहते हैं। वैसे देखा जाए तो हॉलीवुड वाले पता नहीं क्यों इंसानों के पीछे हाथ धो के पड़े हैं। हर मूवी में उन्होंने इंसानों को ही मार देना है। क्यों एक जो मूवी थी, ये वाला जो कॉन्सेप्ट है, एक पुरानी एक मूवी है एक्समैन की मूवी, उसके अंदर भी यही कॉन्सेप्ट हमें देखने को मिलता है, जिसमें मैग्नेटो जो है वो इंसानों को खत्म कर देना चाहता है। वो चाहता है कि जो म्यूटेंट है वही रहे या फिर जो इंसान है वो म्यूटेंट में बन जाए, यही उसका कॉन्सेप्ट होता है। एक्समैन जो आप थ्री मूवी देखेंगे सेम आपको वही मिलेगा। तो यहां पर सेम कॉन्सेप्ट मुझे दोनों मूवी के अंदर लगा और मुझे ज्यादा अच्छी <laughs> मुझे एक्समैन लगती है क्योंकि यार उसके अंदर आप अगर दोनों की बात करते हैं, जो मैग्नेटो है और जो प्रोफेसर है, दोनों ही दोस्त होते हैं, लेकिन मेजर डिफरेंस इन दोनों मूवीज में आपको देखने को मिलेगा कि जो दोनों ही जो दोस्त हैं प्रोफेसर और मैग्नेटो वो स्ट्रेट हैं। स्ट्रेट बोले तो दोनों को लड़कियां पसंद हैं, लेकिन यहां पर secret of the Dumbledore movie के अंदर यहाँ जो प्रोफेसर है वो भाई साहब वो गे है। मुझे नहीं पता था बूढ़े वो गे निकलेगा, उसको ऐसे शौक है। और मुझे ये समझ नहीं आया इस कॉन्सेप्ट की जरूरत क्या थी इस मूवी के अंदर। सीधा ही बोल सकते थे ना कि हाँ भाई मैं दोस्ती में था, मैं तुम्हारी बातें मानता था, लेकिन नहीं भाई मैं तुमसे प्यार करता था। उसका क्या लॉजिक बनता है उसके पीछे, क्या थोड़ा सा स्ट्रोंग बन जाता है उससे? मुझे तो कहीं से भी नहीं लगा। खैर इसके ऊपर ज्यादा बात नहीं करते वरना तो भैया अपने ऊपर तो फिर वही हो जाएगा कि तुमने मजाक उड़ा दिया। क्या है मूवी की स्टोरी की अच्छी है या बुरी, उस पे आते हैं। देखो स्टोरी की जैसे मैंने कहा, अगर आप जादू वाला कॉन्सेप्ट हटाते तो बिल्कुल सिंपल सी बनती है, और इसको इंटरेस्टिंग बनाने के लिए जादू वगैरह ये सब कॉन्सेप्ट लाला गया और अजीब अजीब से जो जानवर हैं उनकी पावर है वो वाला कॉन्सेप्ट इसके अंदर रखा गया, जिससे मूवी थोड़ी बहुत इंटरेस्टिंग बन जाती है। लेकिन इससे ज्यादा उम्मीदें मत रख लेना। हाँ, मूवी प्रेडिक्टेबल है, आपको आसानी से पता चल जाएगा कि यार लास्ट में क्या होने वाला है, और कोई भी सस्पेंस ट्विस्ट इसके अंदर है नहीं। और खासकर ये जितनी भी मूवीज थी मुझे तो ये सस्पेंस और ट्विस्ट के लिए पसंद आती हैं। आप हैरी पॉटर की मूवी देखते हो या फिर Fantastic Beasts में जो जादू वाला कॉन्सेप्ट लेके, तो इसके अंदर जो ये सीक्रेट्स हैं, यहाँ पर सस्पेंस आते हैं, इसलिए मुझे मूवी पसंद आए। लेकिन इसके अंदर ऐसा कुछ नहीं निकलता, तो काफी ज्यादा मुझे निराश करता है। हाँ, वीएफएक्स के बारे में बात करूं तो मूवी काफी अच्छी लगी मुझे वीएफएक्स के मामले में। जो इसकी फाइटिंग होती है Dumbledore की लास्ट के अंदर और एक बीच के अंदर थोड़ी बहुत फाइटिंग सीक्वेंस हमें दिखाए जाते हैं, जिस तरीके के वीएफएक्स उसके अंदर यूज किए गए हैं, वो बहुत ज़्यादा मुझे पसंद आया। तो मतलब आप कह सकते हो कि वन टाइम आप इसको कंसिडर कर रहे हो, मतलब मेरी तरफ से तो मैं आपको यही कहूँगा कि वन टाइम आप इसे कंसिडर कर सकते हो। कोई भी वल्गर सीन या वॉयलेंस इसके अंदर नहीं है, जहां तक है नहीं, बिल्कुल भी नहीं है। एक साफ सुथरी है, फैमिली के साथ इसको लुत्फ उठा सकते हो। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा six out of ten. Hindi dubbing मुझे इस मूवी की काफ़ी सही लगी, डिसेंट लगी। मतलब हाँ, मैं कोई भी बॉलीवुड का रेफरेंस नहीं आता तो वो डबिंग तो मुझे वैसे ही पसंद आ जाती है, और हर एक कलाकार पे जो वॉइस थी वो सूट कर रही थी। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज़ कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो वन टाइम जैसे मैंने कहा कंसिडर करो यार, देखो अच्छी है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।